फ्रेंड्स, aloo ki sabzi तो आपने बहुत ही बार खाई होगी। एक बार मेरे तरीके से ये मसाले के aloo ki sabzi बनाकर देखिएगा गाइस, बहुत ही टेस्टी यमी बनती है और बहुत ही स्पाइसी बनती है और झटपट बन जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको ये मसालेदार aloo ki sabji banana सिखाएंगे। तो देरी ना करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाते हैं एकदम स्पाइसी चटपटे मसालेदार aloo ki sabzi. सो फ्रेंड्स, मसालेदार aloo ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे मैंने डेढ़ किलो आलू ले लिए हैं। आलू हमारे नए वाले हैं तो इनके ना ऊपर से छिक्कल निकाल दिए हैं और इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इसको अच्छे से दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आलू को मैंने दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है और प्रेशर कुकर को मैंने गैस पे रख दिया है और सारे आलू मैं इसमें डाल दूंगी कुकर में। तो फ्रेंड्स, इसमें हम एक ही सीटी लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं सारे आलू इसमें डाल देती हूँ। डालने के बाद थोड़ा सा हमने इसमें पानी डाल दिया था और डालने के बाद गाइस आप प्रेशर कुकर का ढक्कन ले लेंगे और इसमें हम लगा लेंगे। तो इसमें ना गाइस हमने ढक्कन लगा दिया है। अब एक सीटी लगा लेंगे। इतनी ये एक सीटी लग रही है, इतने हम कर लेते हैं मसाले की तैयारी। सो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है। यहाँ पे हमने चार प्याज रफली कट कर ली हैं और एक लहसुन की गांठ थी वो भी मैंने अच्छे से छील के डाल दिया है। इसमें कली है लहसुन की और एक इंच मैंने अदरक ले लिया था, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, इसमें मसाले ऐड करेंगे। सो फ्रेंड्स, मसाले में हम यहाँ पर दो चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, दो चम्मच डाल देंगे हम धनिया पाउडर और गाइस स्पाइसी और चटपटा बनाने के लिए दो ही चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर। तो यहाँ पे हमने डाल दिया। अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारा जो मसाला अच्छे से पिस जाए। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इसको अच्छे से ग्राइंडर जार में पीस लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला पिसकर तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं आपको ये चम्मच से दिखा देती हूँ। तो आपको ये देखिएगा इस कितने अच्छे से हमारा मसाला तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब हम करते हैं इसकी सब्जी बनाने की तैयारी। इसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया है और गाइस अब यहाँ पे हम डालेंगे सरसों का तेल। तो गाइस आप सरसों का तेल ही डालना, इससे ना सब्जी बहुत ही अच्छी बनती है। तो फ्रेंड्स, आप ना तेल अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, लेकिन ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा पड़ता है मसालेदार सब्जी में। तो चलिए दोस्तों, हमने तेल डाल दिया है। अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम तेल को पकने देते हैं। इतने हम अपने आलू चेक कर लेते हैं। आलू भी अच्छे से हमारी एक सीटी लग चुकी है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आलू हमारे बहुत ही अच्छे से बॉयल हो चुके हैं और मैं ना इनको हाथों से दबा दूंगी ताकि जब हम सब्जी बनाएंगे ना तो इसमें जो मसाला है ना अच्छे से इसमें भर जाए। तो चलिए दोस्तों, आलू हमारे अच्छे से उबल चुके हैं। तो अब हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो उसे चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने हींग भी डाल दिया है, हींग अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे मसाला, जो हमने मसाला बनाया था ना वो डाल देंगे। डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से हम भूनेंगे। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे हम जीरा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। जीरा हम क्यों नहीं डालेंगे इस सब्जी में कि मसाले की जब खुशबू होती है ना वो अच्छे से नहीं आती है। पर्सनली गाइस इस सब्जी में हम जीरा नहीं डालते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मिक्सी जार में हमने थोड़ा सा पानी डाल के और इसमें हम मसाले में डाल दिया। डालने के बाद इसको अच्छे से हम भूनेंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। जैसा आप नमक खाते हो आप वैसा डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद गाइस अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम भूनेंगे और भूनेंगे जब तक हम मसाला, जब तक ये तेल ना छोड़ दे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सारे आलू डाल देंगे।
आलू डालने के बाद ना गाइस इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे मसाले में। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से मिक्स हो रहे हैं, तो आप भी इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आलू मसाला बहुत ही अच्छे से कोट हो चुका है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पानी डालेंगे। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो यहाँ पे मैं दो बड़ी कटोरी पानी डालूँगी। तो फ्रेंड्स एक कटोरी मैंने डाल दिया, अब मैं एक कटोरी और डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो कटोरी मैंने पानी डाला डाला है, तो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक प्लेट ले लेंगे और प्लेट ढक के ना इसको पाँच मिनट तक अच्छे से इसको पका लेंगे। तो चलिए दोस्तों इसको मैं पाँच मिनट तक अच्छे से पका लेती हूँ। सो फ्रेंड्स पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सब्जी हमारी परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है। मसाले ने तेल छोड़ दिया, इसका मतलब ये है कि हमारी सब्जी बहुत ही अच्छे से बन चुकी है और खदके भी इसमें अच्छे से लग चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो गाइस हमारी ये मसालेदार सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो कि सब्जी हमारी और ज़्यादा टेस्टी और देखने में सुंदर लगे उसके लिए हम यहाँ पे डालेंगे हरे धनिया की पत्तियाँ। तो गाइस यहाँ पे मैंने हरे धनिया की पत्तियाँ पहले से कट करके रख ली थी, तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी। डालने के बाद ना गाइस इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारी परफेक्ट तरीके से सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, फटाफट से अब इसकी हम कर लेते हैं प्लेटिंग। भाई मेरे को तो बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, तो फटाफट से इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखा देते हैं। सो फ्रेंड्स गर्मा गर्म हमारे मसालेदार aloo ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है। और फ्रेंड्स इसके साथ भाई गेहूँ के फुलके घी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है और छल्ले वाली हमारी ये प्याज है तो भाई बहुत ही टेस्टी लगती है। तो गाइस आप भी इसी तरीके से बनाकर ज़रूर देखना, बहुत ही अच्छी लगती है। घर आए मेहमान को भी बनाकर खिला सकते हैं और गाइस आप खुद भी बनाकर खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए दोस्तों ये मैं फुलके से और ये मसालेदार की सब्जी आलू की सब्जी से खा के आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा भूख लगी तो मेरे से बिल्कुल भी नहीं रुका जा रहा। तो चलिए दोस्तों मैं एक बाइट इसको तोड़ती हूँ और भाई साथ में हम ये खाएंगे आलू मसालेदार की सब्जी। ये देखिए दोस्तों बहुत ही टेस्टी लगती है। तो भाई मेरे तो जी पे पानी आ रहा, फटाफट से मैं खा के बताती हूँ। तो फ्रेंड्स साथ में हम खाएंगे ये लच्छे वाली प्याज। हम्म, गाइस मज़ा आ गया सच में, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है गाइस। आप भी इस तरीके से अपने घर में बनाकर खा सकते हैं, घर वाले आपके खुश हो जाएंगे और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो जब भी फटाफट से कुछ अच्छा खाने का मन करे ना तो ये मसालेदार aloo ki sabji बनाकर खाइएगा, बहुत ही टेस्ट लगती है। तो फ्रेंड्स आज की हमारी ये मसालेदार aloo ki sabji आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। भाई भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल कंजूसी मत करना। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि मसालेदार aloo ki sabji आपको कैसे लगी। फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और इन्जॉय ले सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे, सपोर्ट दे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.